नमस्कार दोस्तों, College Assistant Professor की बड़ी भर्ती आई हुई है। बड़ी का मतलब पहले की तुलना में काफ़ी अच्छे पद है। तो आप विद्यार्थियों के कमेंट्स आए कि क्या अभी नेट क्वालिफाई नहीं है, फॉर्म भर सकते हैं क्या, अभी पीजी एमए वगैरह चल रही है, फॉर्म भर सकते हैं क्या। कई और भी पूछते हैं कि हमें क्या फॉर्म भरना चाहिए, क्या ये परीक्षा देनी चाहिए, तैयारी नहीं है, या किस प्रकार से इसको जो है यानी किन किन विद्यार्थियों को फॉर्म भर देना चाहिए। तो मेरे विचार से जो है हम इस पर व्यू रखेंगे कि, और एक गार को लेकर भी पूछा था आप लोगों ने, गुड एकेडमिक रिकॉर्ड भी है क्या, तो इन सब बिंदुओं पर हमारी चर्चा रहेगी। तो पहले हम इस चीज़ को लेते हैं कि नेट या सेट। सेट का तो देखो रिजल्ट आ चुका है, अब आपके क्लियर है तो कोई दिक्कत नहीं है, क्लियर नहीं हुई है तो नेट एक अभी संभावना है आपके लिए। जैसे मान लीजिए अभी शायद एग्ज़ाम चल रहे हैं या हो रहे हैं, हो गए हैं कुछ, तो ये मान लीजिए आपके क्लियर हो जाती है, आगामी दो तीन महीने में रिजल्ट आ जाता है। या फिर दिसंबर वाली भी आप देते हैं और वो क्लियर हो जाती है तो भी आप इसमें पात्र है। कैसे? इसमें यह है कि नेट के लिए भी एक नियम है एमए वाला। पहले हम पात्रता की बात कर लेते हैं। विज्ञप्ति में स्पष्ट लिखा हुआ है कि साक्षात्कार जो होगा इंटरव्यू, तो उसका जो पहला दिन है उस दिन तक, इंटरव्यू के पहले दिन तक आपका रिजल्ट जो है आ जाना चाहिए। कौन कौन सी qualification? एक तो आपकी पीजी यानी एमए, एमएससी, एमकॉम का फाइनल ईयर का, और एक नेट या सेट जो है उसका, ठीक है, ये कंप्लीट हो जानी चाहिए। तो ये साक्षात्कार कब होगा? पहले तो अक्टूबर में एग्जाम है, फिर उसका रिजल्ट आएगा, ठीक है, और उसके बाद में हो सकता है जनवरी फरवरी में हो, चुनावी साल भी है, सरकार का गठन होगा और होगा, तो मार्च अप्रैल भी हो सकता है। तो वहाँ तक मान लीजिए आप दिसंबर वाला भी नेट क्लियर करते हैं तो भी आप इसमें पात्र हो सकते हैं, ठीक है। वो संभावना बताइए मैंने, अगर वहाँ तक हो तो। दूसरी बात पीजी, अब जो एम मैं एम ए का उदाहरण ले लेता हूँ, ठीक है, कि आपने एम ए प्रीवियस में है अभी आप, फिर भी आप नेट का फॉर्म भर सकते हैं, आपको पता होगा। और उसमें स्पष्ट ये है, आपसे मांगता कुछ नहीं है, उसमें लिखा ही रहता है नेट सर्टिफिकेट में कि जब तक नेट का रिजल्ट आए तब तक आपकी एम ए कंप्लीट हो जानी चाहिए। और जिस सब्जेक्ट से आप नेट दे रहे हैं उसी से वो मांग करते हैं कि उसी से आपको सुझाव देते हैं कि उसी से कीजिए, उसी से होना चाहिए। यहाँ पर भी वही रूल है, जिससे आप एमए है, नेट है, उसी से आप फॉर्म भर सकते हैं। तो पीजी का ऐसा है कि मान लीजिए अभी आप प्रीवियस में है, यहाँ पर भी वही रूल लागू होगा, परीक्षा दे दो, इंटरव्यू के समय तक आपकी फाइनल ईयर हो जानी चाहिए, ठीक है, आपका रिजल्ट आ जाना चाहिए, परिणाम आ जाना चाहिए। एक चरण होता है तो परीक्षा की दिनांक है, दो चरण है इंटरव्यू वाला तो इंटरव्यू की डेट तक है, जिस दिन से इंटरव्यू शुरू होते हैं उस दिन तक। गुड एकेडमिक रिकॉर्ड पहले होता था, जिसमें दसवीं के परसेंट, बारहवीं के, ग्रेजुएशन के परसेंटेज की भी कुछ शर्तें थी, उसका उल्लेख इस बार की भर्ती में कहीं नहीं है, यानी कि इसको हटा दिया है, पिछली बार भी हटा दिया था। ठीक है, तो ये हटा चुके हैं परसेंटेज का। परसेंटेज का केवल एक ही रूल है, पचपन प्रतिशत जो आपके पीजी में होने चाहिए और आरक्षित वर्गों के लिए है पचास प्रतिशत। और ये वही शर्त है जो नेट के लिए है, नेट के लिए जो है ना वही। तो आपने जिस वर्ग से नेट की है उसी वर्ग से आप इसमें आवेदन कर दीजिए। तो ये हुआ क्लियर। अब हम बात कर लेते हैं किसे फॉर्म भरना चाहिए। अब मैं उन विद्यार्थियों से कहना चाहूँगा जो मान लीजिए अब नेट, सेट या एमए कंप्लीट है वो तो भरेंगे। अब जिनको लग रहा है कि आपकी तैयारी अच्छी है या आप स्कूल व्याख्याता की तैयारी कर रहे हैं सब्जेक्ट की, जैसे मान लीजिए आप पॉलिटिकल से कर रहे हो, हिस्ट्री से कर रहे हो, किसी भी सब्जेक्ट से आप कर रहे हैं, तो आपको नेट का एग्जाम भी देना चाहिए, क्योंकि वो तैयारी नेट वाली तैयारी, नेट की अलग से इतना मूड बनता नहीं है। फर्स्ट ग्रेड की तैयारी करते हैं नौकरी बेस्ड की, तो वो नेट वाला भी साथ में देते हैं, तो अक्सर नेट हो जाया करती है, क्योंकि सब्जेक्ट आप ताज़ा ताज़ा पढ़ रखा है, याद कर रखा है। तो मेरा ये कहना है कि आप जैसे फर्स्ट ग्रेड स्कूल व्याख्याता की तैयारी कर रहे हैं, उसमें भी आपके सब्जेक्ट वो काम आएगा, या फिर भाषा वाले सब्जेक्ट है, जैसे मान लो हिंदी है, अंग्रेजी है, संस्कृत है, उर्दू है, ऐसे विद्यार्थियों के लिए तो एक ही दिशा है। आप कॉलेज वाला कर रहे हैं तो भी, नेट कर रहे हैं तो भी, एम और फर्स्ट ग्रेड, सेकंड ग्रेड, रीट, थर्ड ग्रेड, सभी में वो एक ही भाषा काम आ रही है। हालांकि लेवल अलग-अलग है, इस बात को मैं मानता हूँ, परंतु कुछ चालीस पचास प्रतिशत चीज़ें आपके काम आती रहती है एक दूसरी जगह, अधिगम का स्थानांतरण होता रहता है। तो आप स्कूल व्याख्याता की तैयारी कर रहे हैं गंभीर, तो आपको नेट का भी एग्ज़ाम अवश्य देना चाहिए और आपको ये एग्ज़ाम भी देना चाहिए। क्यों? क्योंकि सब्जेक्ट तो वही है ना, फर्स्ट ग्रेड और कॉलेज वाले में तो सत्तर से अस्सी परसेंट तक सेम चीज़ें हैं। राजस्थान GK जो पेपर है इसका थर्ड, अब राजस्थान GK में इतिहास, भूगोल, कला संस्कृति, अर्थव्यवस्था, राजव्यवस्था है, तो ये तो आपको हर एग्जाम के लिए तैयार करनी होती है। सब्जेक्ट आप अगर नेट कर रहे हैं या फिर फर्स्ट ग्रेड दे रहे हैं तो भी आपको तैयार करना है, तो इसलिए आपको फॉर्म भर देना चाहिए उन विद्यार्थियों को जो फर्स्ट ग्रेड की गंभीर तैयारी कर रहे हैं, या फिर अभी मान लो कुछ नंबरों से रह गए हैं, या फिर जिनका अभी डबल में आ रखा है उनको भी। क्यों? क्योंकि अब आपका अगला टारगेट तो यही होगा ना, भले ही आपकी नेट क्लियर नहीं है पर आप चांस लीजिए, या आपने जून वाला दिया होगा, कमेंट करके बताएं दिया है क्या, और दिया है तो निश्चित रूप से आपके क्लियर होने के निन्यानवे प्रतिशत चांस है, क्योंकि सब्जेक्ट अभी अभी आपने फ्रेश फ्रेश याद है आपको, वो पढ़ा हुआ था। तो इस प्रकार से <clears throat> आप सब्जेक्ट से जुड़े रहना चाहते हैं तो तैयारी कर दीजिए, ये फॉर्म भर दीजिए। और अक्टूबर में एग्ज़ाम है इसका, हालांकि क्लियर नहीं है कि अब तो अक्टूबर में सब्जेक्ट वाले भी ले लें। कभी-कभी ऐसा भी होता है कि एक पेपर ले लिया राजस्थान वाला कॉमन सबका, फिर सब्जेक्ट बाद में ले लें, तो वो सब चीज़ें आगे की है।
आवेदन का भी एक दूसरा ये भी है कि केवल आवेदन शुल्क भी अब की बार वो एक ही बार कर दिया तो बार बार लगेगा नहीं। और जो एक वो आपका वन टाइम रजिस्ट्रेशन किया हुआ है तो ज़्यादा कोई लफड़ा भी नहीं है आवेदन करने में, तो इसलिए आप इस प्रकार से भर सकते हैं। समझ गए होंगे मेरी बात को। फिर भी कोई रहा है डाउट तो कमेंट कीजिए। धन्यवाद।